मैं अक्बर उद्दीन ओवेसी जिसे खानून साज समली का रोकुन मुन्तखिब किया गया है अल्लाह के नाम से हल्फ लेता हूँ कि मैं खानून की रोह से राईज दस्तूर हिन का वफादार और फर्माबरदार रहूँगा तिलंगाना की कॉंग्रेस सरकार ने All India मजलिस ए इतिहादूल मुसलमीन के विधायक और असुद्दीन ओवेसी के भाई अक्बर उद्दीन ओवेसी को विधान सभा का प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया है वैसो तो पूर्य मुख्य मंत्री के सी आर सबसे वरिस्ट विधायक है मगर वा अस्पताल में भरती हैं तुम माला नागेश्वर राव उत्तम कुमार रेड़ी पोच राम श्रीनिवास रेड़ी और अक्बर उद्दीन ओवेसी छे बार विधायक बने हैं राव और रेड़ी दोनों कैबिनेट मंत्री बने हैं पोच राम श्रीनिवास रेड़ी पहले बियारे सरकाल में स्पेकर थे इसलिए चंद्रियान गुट्टा सीट से जीत दर्ज करने वाले अक्बर उद्दीन ओवेसी शनिवार को ते लंगाना के लिए विधायकों को शपत दिलाएंगे ओवेसी की नियोकती पर बिजेपी विधायक टी राजा सिंग ने तीखी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा कि जब तक जिंदा है वो ओवेसी के सामने सपत नहीं लेंगे ती राजा सिंग ने कहा कॉंग्रेस सरकार ने उसके लिए आदेश निकाला है कि कल अक्बर उद्दीन ओवेसी के सामने सभी लोग शपत समारों में शामिल होंगे ये राजा सिंग जब तक जिंदा है AIM AIM के सामने शपत नहीं लेगा अक्बरुद्दीन उव इसी के सामने शपत नहीं लेगा गुशा महल से बिजेपी विधायक संग ने कहा 2018 में भी इसी AIM AIM के विधायक को प्रोटेप स्पीकर बना कर बिठाया था उस समय भी नहीं ली मैं कॉंग्रेस के मुखे मंत्री रेवंत रडडी से बूशना चाहता हूँ कि क्या आप BRS के मार्ग पर चलना चाह रहे हैं तीराजा ने कहा सरकारे जमीनों पर उनका कपज़ा है कि लंगाना में रहकर हिंदू को माने की बात करते हैं क्या ऐसे व्यक्ति के सामने शपत लेंगे रेवंत रेडडी कहते हैं कि BRS, AIM, AIM और BJP एक है अब बताये कि आपका AIM, AIM से क्या रिष्टा है उन्होंने कहा विधान सभा में कई वरिस्ट विधायक हैं उनको भी बना सकते थे लेकिन जान बूच कर अलप संख्यों को खुश करने के लिए बहुत बड़ी कलती की लेकिन हम नहीं छोड़ेंगे कल किसी भी हालत में BJP का विधायक शपत नहीं लेगा आगे जब कोई स्पीकर बनेगा तब शपत लेंगे बता दे कि तिलंगाना विधान सबाचुनाओं में कॉंग्रिस ने BRS को हरा कर सकता हासिल की है कॉंग्रिस ने 119 सीटों में से 64 सीटों पर जीत दर्ज की वही BRS ने 49 BJP ने 8 और AIM ने 7 और CPI ने एक सीट पर जीत दर्ज की है videodeskamarujala.com अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें